हेलो फ्रेंड्स, आपके यूट्यूब चैनल MATHS WIZARD में आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे, जैसे कि आपको पता है कि बिहार में जो है अभी टीचर रिक्वायरमेंट प्रोसेस का जो प्रोसेस चल रहा है वो काफ़ी प्रॉपर वे में चल रहा है और आपको रेगुलर वैकेंसीज देखने को भी मिल रही है। साथ ही साथ आपको जो है BPSC TRE 1.0 हो चुका, 2.0 हो चुका और कल ही मतलब आपका नया साल का पहला दिन ही जो है बीपीएससी के तरफ से एक अच्छा कैलेंडर जो है आपका वो रिलीज़ कर दिया गया और इसमें बता दिया गया कि आपको जो है कब क्या एग्ज़ाम कैसे होगा, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आपको जो है bpsctre3.0 का प्रिपरेशन कैसे करना चाहिए ताकि आप एक बहुत ही अच्छे से आप मतलब कि प्रिपरेशन स्टार्ट कर सके। तो आप इसको वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना ताकि आपका कोई कन्फ्यूजन न रहे और आपको एक थोड़ा सा मतलब एक प्रॉपर वे में आपको एक गाइडेंस मतलब मिल सके इस वीडियो के माध्यम से। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बहुत ही आ, मतलब मैंने बहुत सारे पॉइंट को नोट डाउन किया है, तो आप जो है मैं इन सब सारे पॉइंट को एक्सप्लेन करूँगा। ऐसा नहीं कि मैं बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस हूँ, बट फिर भी मैं इस जो पॉइंट मैंने कलेक्ट किया है, अगर कोई चीज़ आपको कोई प्रॉपर वे में स्ट्रक्चर वे में आपको कोई बात बता दे तो वो चीज़ें आपके लिए आसान हो जाती है और कोई चीज़ को शुरुआत करने में वो चीज़ें आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होती है। तो चलिए, मैंने कुछ पॉइंट नोट डाउन किया है, आपको क्या करना चाहिए, आपको क्या नहीं करना चाहिए, आपको शुरुआत कहाँ से करना चाहिए, ठीक है, ये सब सारे चीज़ों के बारे में, सारे पॉइंट्स के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, बारी बारी से डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है कि ऐसा ही होना चाहिए, जो भी वैकेंसीज हो उसका एक प्रॉपर कैलेंडर होना चाहिए, उसका नोटिफिकेशन कब आएगा, उसका एग्ज़ाम कब होगा, ठीक है। आ, साथ ही साथ अगर बीपीएससी के थ्रू एक चीज़ और मिल जाता कि सारे पोस्ट के लिए जो है वो आ, मतलब कि एक स्पेशल मतलब ऑथेंटिक सिलेबस भी अगर मिल जाता तो कैंडिडेट को, सीरियस कैंडिडेट को तैयारी करने में काफ़ी जो है आपका इजी पड़ता, ठीक है। कि टीजीटी के पोस्ट पर कौन-कौन से सिलेबस आएंगे, पीजीटी पोस्ट पर क्या आएंगे, आपका ये मिडिल स्कूल में क्या पूछा जाएगा, आपका प्राइमरी लेवल पर क्या पूछा जाएगा, और ये सब भी थोड़ा सा आपका डिफाइन हो जाता। तो मैं भी देखिए शायद आने वाले आपको दिनों में देखने को मिले कि ऐसा हो, बट अभी तक तो अभी नहीं आया है। तो ये थोड़ा सा रिलीज हो जाता तो सीरियस कैंडिडेट को PREPARATION करने में और भी जो है आपका इजी पड़ता। चलिए खैर ये तो बात की बात हो गई, तो ये बहुत अच्छी बात है कि सारा चीज़ आपका रिलीज हो चुका है। तो चलिए बिना कोई देरी किए हुए जो हम लोग इस मतलब सारे पॉइंट पर बात करते हैं कि क्या क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तो जो हम लोग बात करने वाले हैं, जब हम लोग बीपीएससी आपका जो 3.0 का जो है आपका नोटिफिकेशन, मतलब एक डेट दे दिया गया है बीपीएससी कैलेंडर के थ्रू, उसमें आपको क्या करना चाहिए उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं कि एग्जाम का PREPARATION जो है वो अगर अभी आप स्टार्ट कर रहे हैं तो कैसे करना चाहिए, ठीक है। ऑफिशियल एग्जाम कैलेंडर अनाउंस ऐसा तो नहीं है, ये आपका बीपीएससी के थ्रू मतलब रिलीज हुआ है कैलेंडर। तो ऐसा मान लीजिए कोई, मान लीजिए मैं ही आपको बोलता या कोई और आपको वीडियो बना के बोलता, तो उसमें जो है थोड़ा सा लगता है कि सही है, सही भी हो सकता है, थोड़ा सा आपको लगता है कि गलत भी हो सकता है, लेकिन ऑफिशियली आपका जो है ये कल ही रिलीज हुआ है, तो इससे एक ऑथेंटिसिटी मतलब ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन है कि आपका इस डेट में आपका एग्जाम होगा, और एक ऑथेंटिक ऑर्गेनाइजेशन जो कि आपका एग्जाम कंडक्ट करवाती है उसी के थ्रू आपका ये जो है इन्फॉर्मेशन आया हुआ है। तो हम लोग कह सकते हैं कि हाँ मतलब डेट ऑफिशियली मतलब एक आ चुका है कि इसी के आसपास आपको जो है देखने को मिलेगा, ठीक है, ये अच्छी बात है। टारगेट बीटेट 2024 फॉर TGT PGT, अगर बात करें आप PRT की बात करें, मिडिल स्कूल 6 टू 8 की बात करें, जिसमें कि आपका 2.0 में आपका आया हुआ था वैकेंसी, तो इसमें जो है सीटेट वाले भी अलाउ थे। अगर आप CTET paper 1, CTET paper 2 अगर आप जो है वो क्वालिफाई थे तो बिहार वाले टीचर में प्राइमरी टीचर और मिडिल स्कूल में आप फॉर्म फिलअप कर सकते थे। और अभी भी है तो आप आने वाले जो भी वैकेंसी, अपकमिंग वैकेंसी है इस ईयर, उसमें भी आप जो है वो क्या ये फॉर्म फिलअप कर पाइएगा। लेकिन अगर बिहार के TGT और PGT को टारगेट कर रहे हैं तो आपके पास बीएड है, ग्रेजुएशन है, लेकिन यहाँ का अगर आपके पास बीटेट नहीं है, एस्टेट नहीं है, तो यहाँ पर आप जो है वो मतलब कि TGT और PGT में आपके सारे क्वालिफिकेशन रहते हुए भी आप जो है यहाँ पर अप्लाई नहीं कर पाइएगा। तो बिहार टेट अगर आप पेपर 1 क्वालिफाई है तो आप TGT के लिए एलिजिबल है, साथ ही साथ आपका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बनना चाहिए। TGT वाले में सबसे ज़्यादा सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन का इशू होता है। और अगर बात करें हम लोग ये PGT लेवल पर, तो यहाँ पर आपका जो है वो सीट ये बिहार टेट अगर पेपर टू क्लियर है तो इस केस में आप जो है वो पीजीटी का फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो आप अलर्ट होंगे, अभी ही आज ही आपका लास्ट डेट है और अगर आप थोड़ा सा भी सीरियस होंगे तो ऑलरेडी आपने फॉर्म फिलअप कर दिया होगा। तो आप इसको टारगेट करिए। आप प्रीवियस ईयर आपका जो भी रिसेंट एग्ज़ाम हुआ है उसके प्रीवियस मतलब उस क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड करिए। साथ ही साथ आपका प्रीवियसली जो आपका एग्ज़ाम हुआ है बिहार टेट का, उसके पेपर को डाउनलोड करिए और डाउनलोड करने के बाद आप देखिए कि उसका क्या स्ट्रक्चर है, आ कहाँ कौन सा पॉइंट आपका वीक है, कौन सा पॉइंट आपका स्ट्रांग है, कहाँ से आपको शुरुआत करने की ज़रूरत है, कहाँ से आपको शुरुआत नहीं करने की ज़रूरत है। तो ये सब आप देखिए, अपने वीकनेस अपने स्ट्रेंथ को पहचानिए और कोई अगर आपको कोई ऑनलाइन कोर्स अगर आपको अच्छा प्रोवाइड करवा रहा है तो वहाँ से आप उससे जुड़िए और जल्दी जल्दी प्रिपरेशन करिए, क्योंकि इसके एग्ज़ाम जो है वो आपके मार्च में शेड्यूल है और मार्च अप्रैल मई तक आपका रिजल्ट भी आ जाएगा। और इस टाइप से अगर आप इस एग्ज़ाम को क्लियर कर लेते हैं तो आप टीजीटी और पीजीटी दोनों के लिए आप बिहार के लिए एलिजिबल हो जाइएगा, मतलब दो तीन अपॉर्चुनिटी आपके लिए और ओपन हो जाएगा। ठीक है, तो आपने इसको फॉर्म फिलअप कर दिया होगा, आपको तैयारी स्टार्ट कर देना चाहिए कि जनवरी फरवरी मार्च में आपका पेपर हो जाएगा। CTET appearing student, CTET pass, अगर सीटेट की बात करें तो मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोल दिया था, अगर आप अपीयर कैंडिडेट हैं तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। आप अभी अपीयर कर रहे हैं तो आपके रिजल्ट जो है वो सीट, आपका पता है कि 20 को आपका जो है वो आपका क्या है, सीटेट पेपर वन और टू का ऑफलाइन एग्जाम है और इसके इसके रिजल्ट भी आपको जो है फरवरी तक मिल जाएंगे। यानी कि अगर आप सीटेट वाले इस वाले सीटेट पेपर में आप क्लियर कर लेते हैं तो आपकी अपकमिंग आने वाले आप जो भी एग्ज़ाम है, मतलब ये बिहार वैकेंसी 3.0, उसमें आप मिडिल स्कूल के लिए और आप पीआरटी के अगर वैकेंसी आती है तो उसमें भी आप एलिजिबल हो पाएंगे और आप यहाँ पर फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। ठीक है, तो ये आपको किसी भी वे में आपको एकदम सीरियसली वे में सीटेट सीटेट वाले कैंडिडेट को जो है वो आ, इसको सीरियसली लेना चाहिए और जल्दी से जल्दी अपना सीटेट को क्लियर कर लेना चाहिए, क्योंकि सीटेट क्लियर करने के तुरंत बाद आपको जो है वो बहुत अक्सर ऐसा बहुत कम ही होता है कि आप सीटेट क्लियर करें और बहुत जल्द आपको वैकेंसी देखने को मिले कहीं पर भी। लेकिन आपके लिए बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि आप सीटेट तुरंत क्लियर करिएगा और तुरंत आपको अपकमिंग एक दो महीना के बाद आपको जो है वो मई जून तक आपको जो है इसके नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, तो ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है आपके लिए, आप जो है इसको जल्द अच्छे से तैयारी करिए और इसको क्लियर करिए। ठीक है, Previous year question paper BPSC T one point zero अगर बात करें, अगर आप पीआरटी को टारगेट कर रहे हैं, अगर आप मिडिल स्कूल को टारगेट कर रहे हैं, आप टीजीटी को टारगेट कर रहे हैं, आप पीजीटी को टारगेट कर रहे हैं, तो अभी जस्ट रिसेंट आपका पेपर हुआ है, प्राइमरी का भी हुआ है, मिडिल स्कूल का भी हुआ है, टीजीटी का भी हुआ है, पीजीटी का भी हुआ है। तो डिफरेंट क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड करें और मतलब देखें कि क्या है, कहाँ कौन सा वीक पॉइंट है, क्वेश्चन कैसे पूछा गया है, क्वेश्चन कैसे आ सकता है, कहाँ मेरा वीक पॉइंट है, कहाँ मेरा स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, कौन से पॉइंट पे मेरे को सही करने की ज़रूरत है, कौन से पॉइंट को मेरे को ये करना चाहिए। इस टाइप से अगर आप कुछ ऐसा करते हैं, प्लान देखते हैं, तो अभी एक सही समय है आपको PREPARATION करने का। और अब की बार जो है बहुत अच्छा, क्योंकि दो बार हुआ तो पहला बार तो एकदम हड़बड़ में सब कुछ हुआ था, दूसरा बार में भी आपका हड़बड़ में हुआ था, बट अभी जो है एक ऑफिशियली आपके पास छः सात महीना का टाइम है, आपके पास अच्छा खासा टाइम है। इस टाइम में आप जो है वो सभी चीज़ों को अच्छे से प्लान करके जो है PREPARATION कर सकते हैं और PREPARATION को एक अच्छा दे सकते हैं और अपना एक सीट जो है आप कंफर्म कर सकते हैं। तो इस टाइप से आप जो है वो देखिए, सोचिए और दिमाग लगाइए और अपना सब कुछ मैनेज करिए और अपना जो भी आपको करना है, जहाँ से आपको मतलब जो स्टार्ट करना चाहिए आपको, क्योंकि आपका क्या वीकनेस है, आपका क्या आ, मतलब स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, वो आपसे बेटर कोई और नहीं जान सकता। तो सभी चीज़ों को देखिए, एनालिसिस करिए और अपना PREPARATION में जुड़ जाइए, क्योंकि फिर आ, फिर आपका टाइम निकल जाएगा, फिर आप सोचते रहिएगा कि मेरे को टाइम ही नहीं मिला, ये दिस दैट दिस दैट, तो इसमें आपका ही लॉस है। तो अभी एक अच्छा समय है, आपको इसका PREPARATION स्टार्ट कर देना चाहिए अगर आप एक सीरियस कैंडिडेट हैं, अगर आप यहाँ पर एक सीट निकालना चाहते हैं तो, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं for middle section six to eight subject concern is important. अगर हम लोग बात करें, ऐसे आप देखिएगा यूट्यूब पर भी बहुत सारा चीज़ों पर, जैसे आपका मिडिल स्कूल में आपका सोशल साइंस और फिर साइंस वाला आया हुआ था, ठीक है, ये सब कुछ था उसमें सेक्शन। तो जनरल पार्ट तो सबको ही PREPARATION करवाते हैं, लेकिन सब्जेक्ट वाला पार्ट जो है वो नहीं करवाता है, क्योंकि रीज़न इसका होता है कि जनरल पार्ट सबका होता है, TGT, PGT, मिडिल स्कूल और आपका प्राइमरी में भी, ठीक है। लेकिन सब्जेक्ट वाले में एक स्पेशली मतलब स्पेशली वही आते हैं जो इनका पार्टिकुलर सब्जेक्ट है। तो आप क्या करिए, जो प्रीवियस ईयर अभी जो आपका एग्ज़ाम हुआ है उसको देखें और उसमें अपना स्ट्रेंथ को देखें कि आपका जो है वो आ, कौन सा कहाँ से पूछा गया है, क्या लेवल है, मैथ्स का क्या लेवल है, कहाँ पर आपका कमी जा रहा है, रीजनिंग का क्या कैसा पूछा था, जीके जीएस में क्या क्वेश्चन थे, इस टाइप से उसको देखिए और उसको देख करके एनालिसिस करिए कि आपको क्या करने की ज़रूरत है, कौन सा आपका वीक पॉइंट है, कौन सा आपका स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। और सब्जेक्ट को जो है यहाँ पर बहुत ही स्ट्रॉन्ग करने की ज़रूरत है अगर आपका सोशल स्टडीज़ है, अगर आपका मैथ एंड साइंस है, क्योंकि सब्जेक्ट जो है एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एग्जाम में और अच्छा खासा ही आपका वेटेज भी था आपका एग्जाम में। तो यहाँ से आप सब्जेक्ट को तैयार करिए तो ये आपके लिए काफ़ी बेनिफिट होगा। और अगर आपका सब्जेक्ट अच्छा रहेगा और थोड़ा सा आपका वीक भी रहेगा आपका जनरल पार्ट, तो इस केस में आप जो है बहुत ही ईजिली वे में जो है आप एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं, ठीक है। तो सब्जेक्ट पार्ट आपको तैयार करना पड़ेगा, मतलब आप उसको जो है वो नेग्लेक्ट नहीं कर सकते, आप उसको इग्नोर नहीं कर सकते, आपको करना ही पड़ेगा अगर आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो।
For TGT PGT subject concern is important. अगर हम बात करें टीजीटी और पीजीटी, चाहे आपका बिहार ही कोई अदर कोई आपका कोई भी पेपर आपका, जैसे आप केंद्रीय विद्यालय का ले लीजिए, आप जो आ, फिर आप नवोदय विद्यालय का ले लीजिए, आप जो है एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल आपका जो रिसेंट एग्जाम हुआ वहाँ ले लीजिए, स्टेट लेवल पर TGT PGT ले लीजिए, आप पार्टिकुलर जो भी सब्जेक्ट से बिलोंग करते हैं उसका जो सब्जेक्ट कंसर्न होता है वो एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सब्जेक्ट कंसर्न पर आपका बहुत अच्छा पकड़ है, आपको थोड़ा सा जनरल पार्ट आपको तैयार करना पड़ेगा और इस टाइप से आप इजीली वे में निकल पाइएगा, ठीक है। तो अभी जो आपका एग्जाम हुआ है टीजीटी और पीजीटी का, उसमें आप देखिए क्वेश्चन कैसे पूछा गया है बीपीएससी में, और अगर आप टीजीटी और पीजीटी को ही टारगेट कर रहे हैं तो आप देखिए कि सब्जेक्ट कंसर्न में कैसा क्वेश्चन पूछा गया था, क्या पूछा गया था, कैसे पूछा गया था, उसमें देखिए क्वेश्चन कहाँ से आए थे, क्योंकि सब्जेक्ट आपने पार्टिकुलर सब्जेक्ट से आपने ग्रेजुएशन किया है, पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, तो उस सब्जेक्ट को करने से आपका एक अच्छा खासा नॉलेज हो जाता है और आप अच्छे से किए हैं तो आपको पता होता है कि वो चीज़ कहाँ से आ रहा है, कहाँ से नहीं आ रहा है। तो इस टाइप से आप जो है उसको देखिए और आ, कोशिश करिए कहाँ से क्या आया, और अभी से आप अपना PREPARATION स्टार्ट कर दीजिए। यकीन मानिए अभी से आप अपना PREPARATION स्टार्ट करते हैं और सब्जेक्ट मैटर को अगर अच्छे से आप कर लेते हैं तो ये चीज़ आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा और बहुत ही ईजिली वे में जो है आप एग्जाम को निकाल लीजिएगा। बस थोड़ा सा आपको अपना जनरल पार्ट तैयार करना पड़ेगा। Prepared general paper, general paper को भी अगर आप इस बार कुछ पहला बार तो कुछ ज़्यादा वैकेंसी मतलब बहुत ज़्यादा भीड़ नहीं था, सेकेंड में आपने देखा कि कुछ ज़्यादा आपका जो है वो लोग सोच रहे थे कि ये हो जाएगा, कैंडिडेट नहीं मिलेंगे, दिस होगा दैट होगा, लेकिन अच्छे खासे लोग अदर स्टेट के भी लोग जो है वहाँ पर आए और जो है कटअप को हाई करके गए, ठीक है। और आने वाले में भी आपका टेट हुआ है, टेट अभी तुरंत आपका बिहार टेट होगा कुछ दिन के बाद, वहाँ से कैंडिडेट जुड़ेंगे, फिर अभी सी टेट वाले कैंडिडेट क्वालिफाई करेंगे, वहाँ से जुड़ेंगे, ठीक है। तो थोड़ा और आपका कंपटीशन बढ़ेगा। तो सब्जेक्ट तो आपको ठीक करना ही है, साथ ही साथ आपको जनरल पार्ट भी ठीक करना है, ताकि आप कंपटीशन में कोई भी एग्जाम तभी निकाल सकते हैं जब आप कुछ औरों से थोड़ा सा क्या रहते हैं, आप अलग रहते हैं, डिफरेंट रहते हैं, मतलब कि थोड़ा सा आप आगे रहते हैं। तो यहाँ पर आप जनरल पार्ट को भी अभी से ही तैयार करना, हल्का सा आप थोड़ा सा जीके जीएस पर कंसर्न हो ले, थोड़ा सा आप रीजनिंग को तैयार करें, तो इस केस में आप जो है अच्छी खासी आपकी तैयारी हो जाएगी और इस केस में आप ईजिली वे में जो है एग्जाम को क्रैक कर लीजिएगा। तो आप जनरल पार्ट को एकदम नेगलेक्ट नहीं कर सकते, उसको भी आपको जो है वो क्या कर लेना है, टारगेट करना है, और ताकि आप ईजिली वे में वहाँ से क्या करें, अपना एक सीट निकाल करके निकल जाए, ठीक है। Make a plan and go through it. आपको अभी से ही आपको पता है कि एग्जाम होगा, और ऐसा नहीं था पहले तो बिहार आपका बदनाम था, अभी भी कुछ कुछ में वहाँ पर आपका <laughs> कुछ कुछ ना कुछ होते ही रहता है, बट अभी अगर हम लोग एक दो प्रोसेस को देखें तो काफ़ी ट्रां-, ट्रांसपेरेंसी के साथ आपका हुआ है। तो इन सब एक दो प्रोसेस हो जाने के बाद आप ये कह सकते हैं कि चीज़ें जो है वो फ्लेक्सिबिलिटी के साथ बहुत ही प्रॉपर वे में चलेगी। तो इस वैकेंसी को बहुत अच्छे सीरियस वे में लिया जा सकता है और इसका PREPARATION स्टार्ट किया जा सकता है।
आ, मतलब हम लोग इसको ट्रस्ट कर सकते हैं क्योंकि अभी रिसेंट में आपका हुआ है, ठीक है। अगर पहले होता तो इतना ज़्यादा नहीं होता, लेकिन अभी रिसेंट में हुआ है तो इससे हम लोग कह सकते हैं कि आने वाले टाइम में आपका जो है वो बहुत ही अच्छे से आपका एग्जाम कंडक्ट होगा और संभावनाएं बहुत अच्छी है कि आपका बहुत जल्द आपका ज्वाइनिंग भी हो जाएगा, जैसे कि आपका 1.0 और 2.0 में हुआ है। तो अभी से आप अपना प्लान स्टार्ट करिए, अपने वीक पॉइंट, अपने स्ट्रॉन्ग पॉइंट को देखिए और उस पर काम करना स्टार्ट करिए। अगर आप पाँच छः महीना बहुत अच्छे से मेहनत कर देते तो यकीन मानिए आपका सिलेक्शन अच्छे से एकदम हो जाएगा, गारंटी हो जाएगा, ठीक है। It is a good time for start preparation. अगर हम लोग बात करें BPSC ट्री 1.0 की, bpsctre3.0 की, तो काफ़ी कम समय मिला हुआ था। तो कैंडिडेट जिनका तैयारी था वो तो अच्छे से निकल गया, और जो सोचे वो नहीं निकल पाए क्योंकि बहुत ही कम समय मिला, क्योंकि प्रिपरेशन के लिए एटलीस्ट थ्री फोर मंथ्स चाहिए होता है कोई भी पार्टिकुलर एग्जाम को तैयार करने में, उसके सिलेबस को तैयार करने में, उसके अनुरूप उसके अकॉर्डिंग ढलने में। तो यहाँ पर आपका जो है अभी बहुत अच्छा टाइम है कि आपको सब कुछ पता चल गया है कि आपका किस डेट में एग्जाम होगा, फॉर्म कब रिलीज होगा, फॉर्म भी आपका जो है मई जून के आसपास आपका रिलीज हो जाएगा। तो एक अच्छा समय है आपके पास, अभी ही आपको प्रिपरेशन स्टार्ट कर देना चाहिए। अगर आप अभी से ही प्रिपरेशन स्टार्ट कर देते हैं तो यकीन मानिए आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा और ईजिली वे में जो है आप एग्ज़ाम क्लियर कर लीजिएगा, ठीक है, आराम से आपका जॉब भी हो जाएगा। कंप्लीट द सिलेबस फर्स्ट. सबसे पहले आप अपना सिलेबस को कंप्लीट करिए, ठीक है। बहुत सारे लोग होते हैं सिलेबस को ही कंप्लीट नहीं करते हैं, इधर उधर भटकते रह जाते हैं। तो सबसे पहले अभी आपके पास थोड़ा सा समय भी है, तो सबसे पहले अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को देखिए, जब भी आपका एग्जाम हुआ है उसको देखे, समझे, एनालिसिस करे, वीक पॉइंट को पकड़े, स्ट्रॉन्ग पॉइंट को पकड़े और पकड़ने के बाद उसको देखे और देखने के बाद जो है देखिए कि मतलब आपको क्या करना चाहिए, आपको क्या नहीं करना चाहिए, कौन सा आपका वीक पॉइंट है, कौन सा स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। और सिलेबस को पहले कंप्लीट कर लीजिए और कंप्लीट करने के बाद पहले सिलेबस को कंप्लीट कर लीजिए, फिर आपके पास after that go for mock test. फिर आप पहले सिलेबस कंप्लीट कर लीजिए, फिर बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स है, बहुत सारे प्लेटफॉर्म है, बहुत सारे प्लेटफॉर्म का अपना एप्लीकेशन है जो कि ऑनलाइन टेस्ट प्रोवाइड करवाते हैं, मॉक टेस्ट प्रोवाइड करवाते हैं। साथ ही साथ बहुत सारे आपके ऑफलाइन में आपके क्वेश्चन पेपर अवेलेबल होंगे, तो मॉक टेस्ट भी आप उसके बाद दीजिएगा। मॉक टेस्ट का फ़ायदा ये होता है, उसमें आपको पता चलता है कि क्वेश्चन कैसा पूछा जाता है, ठीक है। साथ ही साथ आपको ये पता चलता है कि आ, मतलब कि टाइम मैनेजमेंट, आप कोई भी यकीन मानिए कोई भी एग्ज़ाम को आप टारगेट करते हैं तो जो भी आप एग्ज़ाम को टारगेट करते हैं तो उस केस में आपको जो है मॉक टेस्ट देने का फ़ायदा ये रहता है कि आपको टाइम मैनेजमेंट, क्योंकि अधिकतर लोग का मैथ्स का क्वेश्चन नहीं बन पाएगा, रीजनिंग का क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो पाएगा, ये नहीं हो पाएगा, वो नहीं हो पाएगा। तो जब आप अच्छे खासे 20 25 30 50 मॉक टेस्ट दे, दे देते हैं तो बहुत ही ईजिली वे में जो है आप एग्जाम को क्रैक कर लेते हैं। तो इस केस में जो है आपको जो है वो क्या करना चाहिए, इस केस में आपको जो है वो मतलब पहले सिलेबस को कंप्लीट करिए और सिलेबस को कंप्लीट करने के बाद जो है आप क्या करिए, मॉक टेस्ट पर जाइएगा, ठीक है। तो ये सब कुछ बातें थी, ऐसा नहीं मैंने बहुत कुछ बड़ा कुछ बता दिया, मैंने जनरल ही बातें बताई। एक सीरियस कैंडिडेट को यही सब बातें पता होती है, बट वही चीज़ों को कोई स्ट्रक्चर वे में बता दे तो वो चीज़ें काफ़ी अच्छे से आपको समझ में आ जाती है। तो ये कुछ अगर आप स्टार्ट कर रहे हैं, अगर आप सोच रहे हैं, अगर आप सीरियस हैं, अगर आप आउटसाइड के कैंडिडेट हैं और आप सोच सकते हैं कि यहाँ पर जा कर के आप जॉब कर सकते हैं, तो इस टाइप इन सब चीज़ों को फॉलो करके आप एक PREPARATION स्टार्ट कर सकते हैं। टाइम भी आपके पास अच्छा खासा है और यहाँ से आप अपना अभी से अगर आप PREPARATION स्टार्ट करते हैं तो आपका एक सीट आराम से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ बातें थी, I hope कि आपको ये सब सारी बातें पसंद आई। मैं ऐसा नहीं हूँ कि बहुत, बहुत सारा एग्ज़ाम निकाल लिया हूँ, बट मैं जो भी PREPARATION करता हूँ, जो भी लगता है एक शेयर करना चाहिए तो मैं आपके साथ शेयर करने, शेयर करने की कोशिश करता हूँ यूट्यूब के हेल्प से। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपके PREPARATION को स्टार्ट करने के लिए ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा, ठीक है। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल से कुछ भी हेल्प मिल रहा हो, आपको लग रहा हो कि ये कुछ आपके लिए बेनिफिशियल मैं कुछ लाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो आप यकीन मानिए, मतलब आप जो है वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं कोशिश करता हूँ कुछ कुछ मैथमेटिक्स कंटेंट, रीजनिंग का कंटेंट जो है कंटेंट मैं लाऊँ जो कि आपको लिए हेल्पफुल हो अपकमिंग एग्जाम के लिए, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के बेसिस पर, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, और thank you for watching my video. Thank you, thank you friends, keep supporting, thank you.